भारत में कोरोना महमारी अभी दूसरी स्टेज में है, यानि ये वो स्टेज है जब कोई बीमारी साने लोगों में अपना दाइरा पहलाना शुरू कर देती है लेकिन अगर कोरोना के स्टिती में इसके प्रसार को रोकने के लिए सरकार ने ठोस कदम नहीं उठाए तो हालात बिगड़ सकते हैं हाला कि भारतिय स्वास्त शोध परिशत यानि ICMR के मुताबिक अभी इसे अगले स्टेज से रोकने के लिए सरकार के पास एक महीने का समय है ICMR के निदेशक जनरल बलराम भारगव के अनुसार भारत में कोरोना वाइरस को अगले स्टेज में पहुँचने से रोकने के लिए एक महीने का समय है एक नजर डाल लेते हैं स्टेज 3 और स्टेज 4 में बीमारी की स्थिती पर तो स्टेज 3 में बड़े पैमाने पर बिमारी समुदायों और महलों में फैलनी शुरू होती है वहीं स्टेज 4 में बिमारी की ऐसी स्थिती में कहना मुश्किल हो जाता है कि कब और कहां ये खत्म होगी दरसल इसके माईने ये हैं कि स्टेज 3 में कोई भी वाईरस बड़े पैमाने पर लोगों के बीच अपने पाउं पसारता है जबकि स्टेज 4 में वाईरस से उपजी बिमारी एक महमारी का रूप ले लेती है आपको बता दें कि चीन और इटली में कोरोना वाईरस संक्रमन इससे भी अगले स्टेज में चला गया है यहां फिलहाल तो कोरोना वाईरस के खत्म होने की हालत कब होगी इसका अंदाजा ही नहीं है फिलहाल भारत में अभी कोरोना वाईरस स्टेज 2 तक पहुचा है सरकार इस दिशा में काम भी कर रही है और अगर सरकार के ये उपाय कारगर साबित होते हैं तो इस बिमारी को स्टेज 3 में जाने से रोका जा सकता है वही सवाल उठा है कि अगर किन ही वजों से ये बिमारी तीसरी स्टेज या इससे ज़्यादा खरतानाक लेवल पर जाती है तो सरकार कितनी तयार है तो चलिए आपको बताते हैं कोरोना वाइरस तेजी से फैलता है और महमारी का रूप लेता है तो देश में टेस्टिंग के लिए परियाप्त कित हैं फिलहाल देश के अलग-अलग राज्यों में 51 लैब कोरोना वाइरस की टेस्टिंग कर रही हैं इन लैब्स की क्षमता एक दिन में 4590 टेस्ट करने की है ICMR ने पूरे देश में 106 वाइरस रिसर्च और डियागनॉस्टिक लैब तयार किये हैं जहां सरदी, जुकाम, बुखार के मरीजों के भी नमूने लिये जा रही हैं 15 फरवरी से लेकर 29 फरवरी के बीच 13 लैब में किये गए 20 सैंपल निगेटिव मिले टेस्ट के लिए खासतोर से दो केमिकल एजेंट, प्राइमर और प्रॉब की जरूरत होती है प्राइमर जो की स्थाने स्थर पर तैयार हो सकता है जबकि प्रॉब को हमें खरीदना पड़ता है ICMR लैब नेटवर्क में फिलहाल एक लाख प्रॉब उपलब्द हैं और इसके अलावा दो लाख अतरिक्त प्रॉब खरीदे जा रही हैं ICMR के मताबिक प्रमुक अंतराश्वे कंपनियों से भी संपर्क किया गया है जिन्होंने परिक्षण के तैयार किये हैं इसके साथ ही ICMR ने कहा कि परिक्षण के लिए हमने पहले निजी लैब की जरूरत महसूस नहीं की थी हालांकि अगर जरूरत पड़ी तो इस बारे में भी सोचा जाएगा लेकिन देश कोरोना के लिए आगे की स्तती से निपटने के लिए पूरी तरह तयार है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें